Good morning everyone, welcome to civil services study. Practice set number 277 है। Test series R O A R O के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के प्रश्नों पर, और इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 277 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टेस्ट। तो क्वेश्चन नंबर वन तीन स्टेटमेंट वाला है, कौन सा इनमें सही होगा? पहला स्टेटमेंट है, महाराष्ट्र में जलोढ़ मिट्टी का व्यापक विस्तार है और जलोढ़ मिट्टी कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है। कपास को ही महाराष्ट्र में श्वेत स्वर्ण के नाम से जाना जाता है, यानी सफ़ेद सोना। बताइए कितने इसमें करेक्ट होंगे? एक ऑप्शन ये भी है कि सारे करेक्ट हो सकते हैं। ये देखिए, महाराष्ट्र में जलोढ़ मिट्टी का व्यापक विस्तार है, गलत है। महाराष्ट्र में काली मिट्टी का व्यापक विस्तार है, ठीक है, और काली मिट्टी कपास की कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है। कपास को ही महाराष्ट्र में श्वेत स्वर्ण के नाम से जाना जाता है। तो केवल तीसरा वाला ही यहाँ पर सही होगा, यानी केवल तीन, जहाँ जहाँ एक है उसको एलिमिनेट कर दीजिए और दो को भी। तो महाराष्ट्र में काली मिट्टी का व्यापक विस्तार है, न कि जलोढ़ मिट्टी का, और कपास की कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी है काली मिट्टी, न कि जलोढ़। कपास को ही महाराष्ट्र में श्वेत स्वर्ण के रूप में जाना जाता है। जलोढ़ की बात करें तो भारत में सबसे अधिक पाई जाने वाली वो उपजाऊ मिट्टी है। दो प्रकार की होती है, खादर और बांगर। जो खादर है वो नई जलोढ़ है और जो बांगर है वो पुरानी जलोढ़, इतना याद रखिएगा। इंग्लिश में बोलते हैं उसको एलुवियल सॉइल। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी फसलें जायद में मुख्यतः सिंचित क्षेत्रों में उगाई जाती हैं? अरहर और चना, मूंग, उड़द, चावल और मिलेट, मक्का और मूंगफली। जायद में मुख्यतः सिंचित क्षेत्रों में उगाई जाती हैं, यह है मूंग और उड़द, ऑप्शन नंबर बी। मूंग और उड़द जैसी फसलें जायद में मुख्यतः सिंचित क्षेत्रों में उगाई जाती हैं। इन फसलों को निश्चित समय अंतराल पर जल की अति आवश्यकता होती है। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस फसल की रोपाई की जाती है? सरसों की, धान की, गेहूं की, मक्के की। सरसों की नहीं की जाती, मक्के की नहीं की जाती। रोपाई या निराई भी इसको कहा जाता है, धान की की जाती है, ये भी है इसका आंसर। ठीक है, दिए गए विकल्पों में धान की रोपाई की जाती है। नंबर फोर पर आ जाइए, कपास के रेशे निम्नलिखित में से कहाँ से प्राप्त किए जाते हैं? पर्ण से, बीज से, तने से, मूल से। कपास के रेशे प्राप्त किए जाते हैं बीज से, सीड से। ठीक है, कपास के रेशे सीधे सीधे याद रखिएगा, बीज सीड से प्राप्त किए जाते हैं। इस टेस्ट सीरीज़ की आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हो, ये नंबर इस पर कॉल है व्हाट्सअप करके, यानी पेड Telegram ग्रुप से जुड़कर।
पांचवा प्रश्न है, शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल निम्नलिखित में से कौन सी है? गन्ना, जूट, गेहूँ। इन तीनों को तो वर्षा की आवश्यकता होती है, लेकिन मूंगफली शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त फसल हो जाएगी। यहाँ पर डी है इसका आंसर। और मूंगफली एक खरीफ की फसल है। दिए गए विकल्पों में शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल मूंगफली है। यह शुष्क प्रदेशों की वर्षा आधारित खरीफ फसल है। और गेहूँ मुख्यतः शीतोष्ण कटिबंधीय रबी ऋतु की फसल है, जिसे सिंचाई की सुविधा के सुविधा होने वाले क्षेत्रों में उगाया जाता है। और गन्ना एक उष्णकटिबंधीय फसल है। नंबर सिक्स पर आ जाइए, दलहनी फसलों के उत्पादन हेतु कौन सा तत्व आवश्यक है इसमें? Chromium, cobalt, iodine, sodium. Cobalt. Cobalt जो है वो राइजोबियम द्वारा तात्विक नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए आवश्यक है, यानी नाइट्रोजन फिक्सेशन। और यह विटामिन बी बारह के संश्लेषण में सहायक होता है। यह प्रकाश संश्लेषण, वाष्पोत्सर्जन और वृद्धि के लिए आवश्यक है। नंबर सेवन पर अजय, जिप्सम की अधिक मात्रा होती है धान की फसल में, बरसीम की फसल में, गेहूँ की फसल में, मूंगफली की फसल में। किसमें होती है जिप्सम की अधिक मात्रा? ये होती है मूंगफली की फसल में। मूंगफली की जो कि एक खरीफ की फसल है। मूंगफली की फसल में जिप्सम की अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है। मिट्टी में गंधक की कमी को दूर करने के लिए जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर एट है, राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की स्थापना हुई थी कब? राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड या परिषद की स्थापना हुई थी कब हुई थी? 1984, उन्नीस सौ चौरासी में। देखिए, राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के अंतर्गत एक स्वायत्त सोसाइटी के रूप में की गई थी और इसका मुख्यालय है गुरुग्राम के हरियाणा में। नंबर नाइन पर अजय, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सत्तर प्रतिशत से अधिक कॉफ़ी अकेले पैदा करता है? सभी को पता होगा इसका आंसर। इसका आंसर है कर्नाटक, ऑप्शन नंबर डी। भारत में कर्नाटक देश का लगभग सत्तर प्रतिशत से अधिक कॉफ़ी यानी कहवा का उत्पादन करता है। और कर्नाटक के जो कॉफ़ी उत्पादक क्षेत्र हैं उसकी बात करें वो है चिकमंगलूर, कोडागू और हसन जिले। कॉफ़ी की किस्में की बात करें तो रोबस्टा और अरेबिका। जो चिकमंगलूर है वो भारत में कॉफ़ी उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। और कर्नाटक में बाबा बुदनगिरी को भारत में कॉफ़ी का जन्म स्थान माना जाता है और ये चिकमंगलूर में ही है। ठीक है, कर्नाटक के चिकमंगलूर जिले में है बाबा बुदन की पहाड़ियाँ। कर्नाटक के बाद दूसरे स्थान पर है केरल, तीसरे पर है तमिलनाडु और चौथे पर है भारत में आंध्र प्रदेश कॉफ़ी के उत्पादन में।
दसवां प्रश्न है, निम्न कॉफ़ी उत्पादक क्षेत्रों में कौन सा क्षेत्र कर्नाटक में नहीं है? तो चिकमंगलूर तो है भी अपने, हमने ऊपर देखा। कुर्ग कर्नाटक में है, बाबा बुदनगिरी चिकमंगलूर के अंदर है तो ये भी हो गया। पुलनेज नहीं है, पुलनेज कहाँ पर है? पुलनेज है तमिलनाडु में। दिए गए विकल्पों में पुलनेज तमिलनाडु में स्थित है, अन्य सभी क्षेत्र कर्नाटक में स्थित है। बाबा बुदनगिरी जो है वो कर्नाटक में स्थित है, चिकमंगलूर जिले में, और यहीं पर भारत में सबसे पहले कॉफ़ी के पौधे रोपित किए गए थे। इसी को माना जाता है कॉफ़ी का जन्मस्थली। ग्यारहवां प्रश्न है, भारत के किस राज्य में कहवा यानी कॉफ़ी भी, रबर भी और तंबाकू सभी तीनों की कृषि की जाती है? कर्नाटक, मेघालय, गोवा, सिक्किम। इसका आंसर कर्नाटक ही है, ये है इसका आंसर। भारत के कर्नाटक और तमिलनाडु में तीनों उक्त फसलों की कृषि की जाती है, परंतु ऑप्शन में तमिलनाडु है ही नहीं, तो उत्तर कर्नाटक होगा, यानी विकल्प ए करेक्ट हो जाएगा। तीनों कृषि कौन कौन सी थी वो? कॉफ़ी, रबर और तंबाकू। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? भुसावल, सहारनपुर, पुणे। सहारनपुर उत्तर प्रदेश में, पुणे महाराष्ट्र में और त्रिची तमिलनाडु। तो राष्ट्रीय केला अनुसंधान जो है तमिलनाडु के त्रिची में स्थित है, ये है इसका आंसर। फिर बी सी डी में भी कुछ ना कुछ होगा। देखिए, राष्ट्रीय केला अनुसंधान संस्थान तमिलनाडु के त्रिची में स्थित है। पुणे के महाराष्ट्र में क्या है? भारतीय विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान है। भुसावल महाराष्ट्र में क्या है? एक विशाल रेल इंजन कारखाना कार्यशाला वाला मूलतः रेलवे नगर है भुसावल महाराष्ट्र का। और केंद्रीय कल्प, केंद्रीय pulp and paper research institute Himmatnagar में है, हिम्मतनगर, सहारनपुर, उत्तर प्रदेश, यूपी। मक्के की खेती की जाती है खरीफ के मौसम में, रबी के मौसम में, जायद के मौसम में, साल भर। मक्के की खेती साल भर की जाती है, यहाँ डी सबसे अच्छा आंसर हो जाएगा। और मक्का अगर फसल पूछ ले कौन सी है, तो मक्का एक खरीफ की फसल है। देखिए, मक्का विविध कृषि जलवायु परिस्थितियों के प्रति अनुकूलता के कारण वर्ष भर बोया जा सकता है। और फसल पूछ ले तो खरीफ की फसल है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन चार धाम परियोजना के अंतर्गत शामिल नहीं है? बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री और गंगोत्री होना चाहिए, लेकिन यहाँ है वैष्णो देवी। तो एलिमिनेट कर दीजिए बी को, यही अपना आंसर हो जाएगा।
चार धाम परियोजना का उद्देश्य है हिमालय में चार धाम तीर्थ स्थलों यानी बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री के लिए कनेक्टिविटी में सुधार करना, जिससे इन केंद्रों की यात्रा तीव्र, सुरक्षित और अधिक सुविधाजनक हो सके। तो बी सही हो जाएगा। नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान स्थित है कहाँ पर? उत्तराखंड में है ये, नैनीताल में। आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान की स्थापना उत्तराखंड के नैनीताल में की गई है, तो सी सही है। नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। जीरो बजट प्राकृतिक कृषि अवधारणा का विकास किसके द्वारा किया गया? Norman Borlaug, Jagdish Chandra Bose, Subhash Palekar, M S Swaminathan. देखिए, भारत में हरित क्रांति के जनक माने जाने वाले M S Swaminathan, doctor M S Swaminathan का भी हाल ही में 28 सितंबर 2023 को निधन हो गया, तो प्रश्न बन सकता है इनसे। ठीक है, भारत में हरित क्रांति के जनक थे ये, और विश्व में हरित क्रांति का जनक कौन है? नॉर्मन बोरलॉग। कहाँ जन्म हुआ इनका? अमेरिका में हुआ, और मैक्सिको के खेतों में जो है इनको फोटो में दिखाया गया है। यहाँ उत्तर क्या हो जाएगा? Subhash Palekar, Subhash Palekar, option number B. देखिए, जीरो बजट प्राकृतिक कृषि पद्धति में बजट शब्द खर्च को प्रदर्शित करता है, यानी शून्य बजट या जीरो बजट। खेती में बाजार में उपलब्ध आगातों, जिसमें रासायनिक उर्वरक और खाद शामिल है, के उपयोग के बिना प्राकृतिक आगातों द्वारा खेती पर बल देता है। परिणाम स्वरूप इस कृषि पद्धति में खर्च कैसा होगा? शून्य होगा। और शून्य बजट प्राकृतिक कृषि को पहचान दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई? श्री सुभाष पालेकर ने, तो बी करेक्ट है। हिस्ट्री का प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली पहचानिए। आगरा, झांसी, वाराणसी, वृंदावन। कहाँ हुआ था इनका जन्म? झांसी की रानी थी ये, और जन्म हुआ था इनका वाराणसी, यूपी। सी। देखिए, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म 19 नवंबर 1835 को हुआ था गोलघर में, और ये वर्तमान में है महाराष्ट्र में, यूपी में। उन्होंने मात्र 29 वर्ष की आयु में अंग्रेजी साम्राज्य की सेना से युद्ध किया और रणभूमि में वीरगति को प्राप्त हुई। क्वेश्चन नंबर 18 पर आ जाइए। अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सबसे अधिक संख्या कहाँ से थी? बंगाल से, अवध से, बिहार से, राजस्थान से।
कहाँ से थी? अवध से थी। बी है इसका आंसर। देखिए, अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सबसे अधिक संख्या अवध से थी। वास्तव में उस समय अवध से शायद ही कोई ऐसा परिवार रहा हो जिसका कोई सदस्य सेना में ना रहा हो। केवल अवध से ही लगभग पचहत्तर हजार सैनिक शामिल थे। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। नंबर 19 पर आ जाइए, इंपॉर्टेंट प्रश्न एक और। रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा किसका? कैंपबेल का, कर्नल नील का, हैवलॉक का या हीरोज का? ठीक है, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जाता है इसको। देखिए, इनको सामना करना पड़ा था हीरोज का, और इसने एक बात भी रानी लक्ष्मीबाई के बारे में कही थी। कौन सी थी वो बात? देखिए, रानी लक्ष्मीबाई अंग्रेज जनरल हीरोज से लड़ते हुए सत्ताईस सत्रह जून अठारह सौ अट्ठावन को वीरगति को प्राप्त हुई। और रानी लक्ष्मीबाई के बारे में हीरोज ने कहा, या उनकी मृत्यु पर हीरोज ने कहा, भारतीय विद्रोहियों में यहाँ एक औरत अकेली मर्द है। तो ये स्टेटमेंट रख कर भी पूछ लेते हैं कि किसके कहे गए हैं ये शब्द, तो जनरल हीरोज के। बीसवां प्रश्न है और अंतिम प्रश्न है ये, ये भी हिस्ट्री का प्रश्न है। निम्नलिखित में से असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता कौन था? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मतलब इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता को पूछ लेते हैं मैच वैच करने के लिए। जैसे बेगम हजरत महल ने लखनऊ में नेतृत्व किया था, मौलवी अहमदुल्ला ने फैजाबाद में नेतृत्व किया था, दीवान मनीराम दत्त ने असम में क्रांति का नेतृत्व किया था। तो सी है इसका आंसर। असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय वहाँ के दीवान मनीराम दत्त थे। इन्होंने कंदर्पेश्वर सिंह को राजा घोषित करके विद्रोह की शुरुआत की, परंतु शीघ्र ही अंग्रेजों ने विद्रोह का दमन करके मनीराम दत्त को फांसी दे दी। ठीक है, तो सी है इसका आंसर। तो ट्वेंटी प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और उत्तराखंड आरओ का जो एग्ज़ाम है उसके लिए जीएस के प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल एग्ज़ाम में हेल्पफुल होंगे। धन्यवाद।